Hello everybody, you are most welcome. आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। आज हम एक बार फिर से उपस्थित हैं नए टॉपिक को लेकर के, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। आज हम बात करेंगे अडॉप्टर्स कैटेगरीज के बारे में कि अडॉप्टर्स को कितनी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। इसके बाद हम बात करेंगे हर कैटेगरीज के करेक्टरिस्टिक्स के बारे में, अर्थात विशेषताओं के बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अडॉप्टर्स कैटेगरीज, अर्थात हर कैटेगरी का डिस्ट्रीब्यूशन सोसाइटी के अंदर कितना है। बात करते हैं सबसे पहले अडॉप्टर्स कैटेगरीज के बारे में। E.M. Rogers ने अडॉप्टर्स कैटेगरीज को 5 पार्टों में डिवाइड किया है। अगर हम अडॉप्टर्स की बात कर लें, अधिग्रहणकर्ताओं की बात कर लें, तो जब हम किसी भी इनोवेटिव आइडिया को अथवा किसी नवाचार को, नए विचार को जब हम किसी सोसाइटी में जाकर के लोगों के समूह को बताते हैं, तो कुछ व्यक्ति उस आइडिया को, उस विचार को अथवा उस टेक्नोलॉजी को बहुत ही जल्दी ग्रहण कर लेते हैं, परंतु कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो काफ़ी लेट अर्थात काफ़ी देर में उस आइडिया को अथवा उस तकनीकी को ग्रहण करते हैं। तो इसके पीछे का जो कारण है वो उनकी तत्परता पर डिपेंड करता है, इनोवेटिवनेस पर डिपेंड करता है। तो E.M. Rogers ने इसी इनोवेटिवनेस के आधार पर अडॉप्टर्स को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जो 5 टाइप्स के होती हैं। नंबर 1 होता है आपका Innovators अर्थात अग्रग्राही। नंबर 2 आपका Early Adopters अर्थात शीघ्रग्राही। इसके बाद आपका नंबर 3 है Early Majority अर्थात शीघ्र बहुसंख्यक। नंबर 4 है आपका Late Majority अर्थात विलंब बहुसंख्यक। नंबर 5 है आपका Laggards अर्थात अंतर्ग्राही। तो इन 5 कैटेगरीज में E.M. Rogers ने अडॉप्टर्स को डिवाइड किया है। तो वन बाय वन हम हर एक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Innovators के बारे में, अर्थात अग्रग्राही लोगों के बारे में कि Innovators कौन होते हैं। Innovators के बारे में अगर हम बात करें तो ये वो व्यक्ति होते हैं जो सर्वप्रथम किसी भी इनोवेशन को अर्थात किसी नवाचार को अथवा किसी नई तकनीकी को सबसे पहले ग्रहण करते हैं, यानी अडॉप्ट करते हैं। इन व्यक्तियों के बारे में अगर हम बात करें तो ये व्यक्ति हमेशा ही सर्च करते रहते हैं किसी भी नए आइडिया की, किसी भी नई टेक्निक की, या यूँ कह सकते हैं कि किसी भी इनोवेशन की। जैसे ही इनको किसी नई चीज़ के बारे में, नई तकनीकी के बारे में, नए विचार के बारे में इनको पता चलता है, वैसे ही ये व्यक्ति उस नवाचार को, उस तकनीकी को ग्रहण कर लेते हैं।
ये व्यक्ति बहुत ही जल्दी, जो एडॉप्शन के प्रोसेस में हमने जो 5 स्टेप्स का जिक्र किया था, हमने बात करी थी कि 5 स्टेप्स होते हैं, उनसे गुजर करके व्यक्ति क्या करता है, किसी भी चीज़ को अडॉप्ट करता है। तो ये जो Innovators होते हैं ये बहुत ही जल्दी उस अडॉप्शन के प्रोसेस से होकर के गुजर जाते हैं। अर्थात जैसे ही इन्हें अवेयरनेस होती है वैसे ही ये सेकंड पार्ट में पहुंच करके इंटरेस्ट के द्वारा उस तकनीकी के बारे में जानकारी को कलेक्ट कर लेते हैं। थर्ड में जा कर के ये उसका एवेल्यूएशन भी कर लेते हैं, फोर्थ में ये ट्रायल भी कर लेते हैं और फिफ्थ में जा कर के तुरंत ही उसको अडॉप्ट भी कर लेते हैं। एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो Innovators होते हैं ये सर्वप्रथम व्यक्ति होते हैं, यानी पहले व्यक्ति होते हैं जो कि किसी इनोवेशन को, किसी नवाचार को सबसे पहले ग्रहण करते हैं। अब बात कर लेते हैं इनके करेक्टर्स के बारे में। अगर हम इनके विशेषताओं के बारे में बात करें तो सबसे पहली बात क्या है कि ये एजुकेटेड होते हैं, यंग होते हैं, यानी इनमें शिक्षा का जो स्तर होता है इनका काफ़ी अच्छा होता है। ये यंग होते हैं, जवान होते हैं और यंग होने की वजह से क्या है, इनके अंदर रिस्क लेने की जो क्षमता है, स्किल्स हैं, वो पाए जाते हैं। क्योंकि कोई भी इनोवेशन जब होता है, जब आता है, तो वो अपने साथ में रिस्क भी लेकर के आता है। यदि उसमें कोई हानि भी होती है, कोई लॉस होता है, तो ये लोग उसको झेलने की क्षमता भी रखते हैं। सेकंड की अगर हम बात करें कि इनमें कौन सा करेक्टरिस्टिक्स पाया जाता है, तो नेक्स्ट बात यह है कि इनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन में हमने बात करी थी कि KVK के जो साइंटिस्ट हैं, अर्थात आपका जो कृषि विज्ञान केंद्र है उसमें जो भी सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट पाए जाते हैं उनसे इनके संबंध बहुत अच्छे होते हैं। यूनिवर्सिटीज में प्रोफेसर्स के साथ इनके रिलेशन बहुत अच्छे होते हैं। इसके बाद ये रेडियो का यूज करते हैं, टेलीविज़न का यूज करते हैं, रेडियो और आपका न्यूज़पेपर्स का यूज करते हैं, मैगजीन्स हैं, जर्नल्स हैं, उनका भी ये यूज करते हैं। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि इनका जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो काफ़ी बेहतरीन होता है। इसके बाद में अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो इनका जो फार्म साइज होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। जो Innovators हैं इनका जो फार्म साइज है वो काफ़ी बड़ा होता है। फार्म की जो इनकम होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है और फार्म साइज बड़ा होने की वजह से क्या है कि ये उस पर नए नए प्रयोग कर सकते हैं। <clears throat> किसी भी इनोवेटिव आइडिया को अडॉप्ट करते हैं तो अडॉप्ट करने के बाद में ये ट्रायल उस पर आसानी से ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनका जो फार्म साइज है वो काफ़ी बड़ा है। इसके बाद इनके फार्म की जो इनकम है वो भी काफ़ी अच्छी होती है और <clears throat> farm की इनकम अच्छी होने की वजह से क्या है कि ये किसी भी नई तकनीकी को अडॉप्ट करके उसमें जो रिस्क होता है और रिस्क के द्वारा अगर कोई भी लॉस होता है तो उस लॉस को झेलने की जो स्किल्स हैं, जो क्षमता है वो इनकी पाई जाती है, क्योंकि वो इनकी इनकम ज़्यादा है और अगर हल्का सा अगर कोई लॉस भी होता है तो इन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो सोसाइटी सोशल स्टेटस की, तो सोशल स्टेटस इनका काफ़ी अच्छा होता है। इसके बाद इकोनॉमिकली ये काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। तो ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि Innovators के अंदर अर्थात अग्रगाही इन लोगों के अंदर पाए जाते हैं। Innovators को हम वेंचरसम भी कहते हैं, अर्थात वेंचरसम का मतलब क्या है कि किसी भी नई चीज़ की खोज में रहने वाले जो लोग होते हैं उनको वेंचरसम व्यक्ति हम कहते हैं। तो Innovators को वेंचरसम भी कहते हैं, ये इसका सेकंड मीनिंग भी हम कह सकते हैं, सिनोनिम्स के रूप में इसको हम प्रयोग कर सकते हैं। सेकंड की अगर हम बात करें तो सेकंड है आपके Early Adopters. Early Adopters अर्थात शीघ्रग्राही। शीघ्रग्राही ये वो व्यक्ति हैं जो सेकंड होते हैं किसी भी इनोवेशन को, किसी भी इनोवेटिव आइडिया को अथवा किसी भी टेक्नोलॉजी को अपनाने के मामले में, अडॉप्ट करने के मामले में। Early Adopters के बारे में अगर हम बात करें तो Early Adopters को रेस्पेक्टेबल भी बोलते हैं। रेस्पेक्टेबल ये इसका सेकंड वर्ड हम इसमें यूज कर सकते हैं। इसके बाद में अगर हम Early Adopters की बात करें तो ये सेकंड पर्सन होते हैं जो कि किसी भी इनोवेशन को अर्थात किसी भी नई तकनीकी को, किसी भी नए आइडिया को प्रयोग करने वाले दूसरे व्यक्ति होते हैं। यदि हम इनके बारे में बात करें तो ये व्यक्ति ओपिनियन लीडर होते हैं अपनी सोसाइटी के अंदर, और इस वजह से क्या है कि ये थोड़ा सा समय लेते हैं किसी भी इनोवेशन को, किसी भी नई तकनीकों को ग्रहण करने से पहले, क्योंकि ये उसके ऊपर क्या है सोच विचार अच्छे तरीके से करते हैं, उसका इवैल्यूएशन बहुत अच्छे तरीके से करते हैं और इवैल्यूएशन करने के बाद ही किसी भी तकनीकी को ग्रहण करते हैं अर्थात अडॉप्ट करते हैं। तो ये थोड़ा सा लेट हो जाते हैं Innovators से। इनकी भी संख्या सोसाइटी के अंदर काफ़ी कम पाई जाती है। अब अगर हम इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लें तो ये व्यक्ति भी एजुकेटेड होते हैं, यंग होते हैं और इनके अंदर भी रिस्क लेने की जो क्षमता है वो पाई जाती है। दूसरी बात हमने कर ही ली है कि ये ओपिनियन लीडर होते हैं, अर्थात ये समाज में एक बहुत बड़े ग्रुप को का प्रतिनिधित्व भी करते हैं, यानी एज ए लीडर ये वहाँ पर काम भी करते हैं और ये एज ए लीडर लोगों को प्रभावित भी करते हैं। तो ये समाज में अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए क्या है, किसी भी नई जो इनोवेशन है, नई जो टेक्निक है उसको पहले अडॉप्ट करते हैं, जल्दी अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें कि ये एजुकेटेड हैं, ये यंग हैं, रिस्क लेने के स्किल्स इनके अंदर पाई जाती है। इसके बाद सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करें तो इनका भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन Innovators की तरह ही अच्छा होता है, अर्थात ये साइंटिस्ट्स के कांटेक्ट में भी रहते हैं, प्रोफेसर्स के कांटेक्ट में भी रहते हैं, विभिन्न प्रकार की जो यूनिवर्सिटियां हैं उनमें, और ये क्या कहते हैं एक्सटेंशन जो वर्कर्स हैं उनके साथ भी कांटेक्ट में रहते हैं। वीडियो है आपका, एडियो है आपका, इनके भी कांटेक्ट में रहते हैं। इसके बाद में ये टेलीविज़न का भी यूज करते हैं, रेडियो का भी यूज करते हैं और न्यूज़पेपर्स का भी यूज करते हैं, मैगजीन का भी यूज करते हैं। तो कुल मिलाकर के इनका भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, काफ़ी अच्छा पाया जाता है। यदि हम इनके सोशल स्टेटस की बात करें तो सोशल स्टेटस इनका काफ़ी अच्छा होता है, तो इनके ऊपर प्रेशर रहता है सोशल स्टेटस इनका अच्छा होने की वजह से कि कोई भी नई टेक्नोलॉजी आ रही है तो इनको सबसे पहले उसको अडॉप्ट करना पड़ता है। तो ये भी एक रीज़न है कि समाज में अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए ये सबसे पहले ग्रहण करते हैं।
तो इनका जो सोशल स्टेटस है वो भी काफ़ी अच्छा पाया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इनका जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। इसके बाद हम बात करें तो इनका फार्म साइज बड़ा होता है, इनकी फार्म इनकम भी अच्छी होती है। लिहाजा ये किसी भी नई टेक्नोलॉजी को अपना करके उसमें जो रिस्क होता है उस रिस्क को झेलने की क्षमता इनके भी अंदर पाई जाती है। अब हम बात कर लेते हैं थर्ड कैटेगरी के बारे में। थर्ड कैटेगरी अर्थात Early Majority, अर्थात शीघ्र बहुसंख्यक। Early Majority को हम डेलिबरेट भी कह सकते हैं, यानी जानबूझकर कह सकते हैं। अर्थात ये कि ये व्यक्ति जानबूझकर किसी भी इंफॉर्मेशन को, जो नई इनोवेटिव टेक्निक है, नई इंफॉर्मेशन है, उसको जल्दी ग्रहण नहीं करते हैं। कुल मिलाकर के ये ना तो सबसे पहले सबसे आगे रहते हैं और ना ही सबसे लास्ट में रहते हैं, अर्थात बीच में रहते हैं, मीडियम में रहते हैं। ये पहले ये देखते हैं कि Innovators उस चीज़ को, उस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लें, उसके बाद में जब जो अर्ली अडॉप्टर्स हैं वो जब उसको अडॉप्ट कर लेते हैं, जब उनको ये लगता है कि हाँ ये लोग उसमें सक्सेस हो गए हैं, ये टेक्निक अच्छी है और इसको अपनाया जा सकता है, अडॉप्ट किया जा सकता है, उसके बाद में ये इसको अडॉप्ट करते हैं। तो ये थर्ड पर्सन है जो कि किसी भी इनोवेशन को अडॉप्ट करते हैं, किसी भी नए आइडिया को अडॉप्ट करते हैं और ये डेलिबरेट होते हैं, जानबूझकर ऐसा करते हैं। ऐसा नहीं है कि ये भी कहते हैं अडॉप्शन के प्रोसेस में जाते हैं और काफ़ी सोच समझ कर काफ़ी समय लेते हैं उस चीज़ को अडॉप्ट करने में। अब अगर हम इनके करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लें, इनके विशेषताओं की बात कर लें, तो इनकी जो एजुकेशन है वो एवरेज होती है और इनकी जो एज है वो भी एवरेज पाई जाती है, सामान्य होती है। अर्थात ज़्यादा ना तो ज़्यादा जवान होते हैं, ना ज़्यादा बूढ़े होते हैं, ना ज़्यादा एज होती है इनकी। रिस्क लेने की क्षमता भी इनमें एवरेज ही पाई जाती है, अर्थात हल्का फुल्का जो लॉस है उसको ये झेल सकते हैं, ज़्यादा बड़ा अगर लॉस हो तो उसको झेल नहीं सकते हैं। यदि हम इनके फार्म साइज़ की बात करें तो फार्म साइज़ भी इनका एवरेज होता है, अर्थात औसत होता है। इनकी जो फार्म इनकम है वो भी एवरेज होती है। और समाज में अगर हम इनकी स्थिति सोशल स्टेटस की बात करें तो सोशल स्टेटस भी इनका एवरेज पाया जाता है, औसत पाया जाता है। ना तो ज़्यादा अमीर हैं, ना ज़्यादा प्रतिष्ठित हैं और ना ज़्यादा कम प्रतिष्ठित हैं। अर्थात ये समाज में घटने वाली जो भी गतिविधियां हैं, जो सरकारी और गैर सरकारी जो भी संगठनों के द्वारा जो गतिविधियां संचालित हो रही हैं उसमें सक्रिय रूप से पार्टिसिपेट करते हैं, एक्टिव रहते हैं, पर उतने एक्टिव नहीं रहते कि लीडरशिप कर सकें, जैसा कि अर्ली अडॉप्टर्स में पाया जाता है। इसके बाद अगर हम इनके सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करें तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन में कभी कभी ये जो गतिविधियां संचालित हो रही हैं उनमें भी पार्टिसिपेट करते हैं, कभी कभी ये न्यूज़पेपर्स भी पढ़ते हैं, कभी कभी ये मैगजीन्स भी देख लेते हैं, कभी कभी ये कुछ लोगों से कांटेक्ट भी करते हैं जो नई इन्फॉर्मेशन इनको दे सकते हैं। तो इनका जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो भी एवरेज पाया जाता है। इसके बाद अगर हम इनके इकोनॉमिक स्टेटस की बात करें तो इकोनॉमिक रूप से इनकी जो कंडीशन है वो भी एवरेज पाई जाती है, अर्थात ना तो ज़्यादा इनका कहते हैं लेवल हाई होता है ना ज़्यादा लो होता है। तो कुल मिलाकर के ये मध्यम वर्ग के जो लोग होते हैं वो इसके अंदर मोस्टली आते हैं, जिन्हें हम क्या कहेंगे, Early Majority अर्थात शीघ्र बहुसंख्यक। अब हम बात कर लेते हैं फोर्थ कैटेगरी की। Fourth category is late majority, अर्थात जो विलंब बहुसंख्यक हैं उन्हें हम स्केप्टिकल भी कहते हैं। और ये सबसे लास्ट में नहीं होते, Laggards से थोड़ा सा तेज होते हैं, लेकिन जब समाज के लगभग 50% लोग किसी नई तकनीकी को अथवा किसी इनोवेशन को जब अपना चुके होते हैं, अडॉप्ट कर चुके होते हैं, उसके बाद ये उस चीज़ को अडॉप्ट करते हैं। इनके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर आ जाता है कि नहीं, 50% लोगों ने जब इसको अडॉप्ट कर लिया है तो अब आपको भी कर लेना चाहिए। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि इनके पास जब कोई ऑप्शन नहीं बचता है, इनको ये लगता है कि हाँ 50% से लोग ज़्यादा लोग इस टेक्नोलॉजी से एडवांटेज ले चुके हैं, लाभ ले चुके हैं, तो फिर ये भी व्यक्ति फिर उस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लेते हैं। अब अगर हम इनके करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लें, इनके अंदर क्या क्या विशेषताएं पाई जाती हैं, तो अगर हम इनके एजुकेशन स्टेटस की बात करें तो वो काफ़ी पुअर होता है, अर्थात कम पढ़े लिखे होते हैं ये लोग। एज है वो एज भी इनकी काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, मतलब ये यंग नहीं होते हैं, काफ़ी एज्ड होते हैं, लिहाजा इनके अंदर जो रिस्क लेने की क्षमता है, स्किल्स हैं, वो कम होते हैं, यानी ये रिस्क बहुत कम लेते हैं, बहुत कम क्या ना के बराबर लेते हैं। इसके बाद अगर हम सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करें तो इनका एक लिमिटेड क्राइटेरिया होता है, लिमिटेड लोगों से इनका मिलना जुलना होता है जिनसे ये कॉन्टैक्ट करते हैं, और ये एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट नहीं करते हैं किसी भी टाइप के जो प्रोग्राम्स हो रहे हैं, गतिविधियां चलाई जा रही हैं सोसाइटी के अंदर, चाहे सरकारी हों चाहे गैर सरकारी हों, उनके द्वारा अगर कोई प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं तो उनमें एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। जबकि जो Early Majority है वो एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट करती है और लेट मेजॉरिटी एक्टिव रूप से पार्टिसिपेट नहीं करती है। इनके फार्म साइज की बात करें तो फार्म साइज इनका छोटा होता है, इनकी जो फार्म इनकम है वो भी काफ़ी कम होती है। और अगर हम इनके सोशल स्टेटस की बात करें तो सोशल स्टेटस भी इनका काफ़ी अच्छा नहीं पाया जाता है, काफ़ी लो होता है इनका, और इकोनॉमिक रूप से भी ये आर्थिक रूप से भी ये काफ़ी कमज़ोर होते हैं। तो ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स थे लेट मेजॉरिटी के। अब हम बात कर लेते हैं फिफ्थ कैटेगरीज की, अर्थात Laggards के। Laggards को हम अंतर्ग्राही कहते हैं और इन्हें हम ट्रेडिशनल भी कह सकते हैं। ट्रेडिशनल यानी संस्कृति को ज़्यादा मानने वाले लोग कह सकते हैं। ट्रेडिशनल व्यक्ति क्या होता है, बहुत जल्दी अपने अंदर चेंज नहीं लेके आता है, और ये सबसे लास्ट व्यक्ति हैं, सबसे लास्ट में रह जाते हैं किसी भी तकनीकी को अपनाने के मामले में, किसी भी नए इनोवेशन को, किसी भी नवाचार को अथवा किसी नई तकनीकी को अडॉप्ट करने वाले ये सबसे लास्ट व्यक्ति होते हैं, क्योंकि लगभग 70 से 80% लोगों ने, 85% लोगों ने उस टेक्निक को अपना चुके हैं और अब इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है उस टेक्निक को अपनाने के अलावा, अर्थात उस इनोवेशन को, उस नवाचार को अपनाने के अलावा इनके पास कोई ऑप्शन जब बचता नहीं है, इनके ऊपर काफ़ी प्रेशर आ जाता है, तब जा कर के ये लास्ट में उस चीज़ को अडॉप्ट करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इनके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में। करेक्टरिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो इनका एजुकेशन जो स्टेटस है वो काफ़ी लो होता है और इनको हम एक तरह से कह सकते हैं लो क्या, इलिटरेट ही होते हैं, अशिक्षित ही होते हैं, ये पढ़े लिखे नहीं होते हैं और ये काफ़ी एजड होते हैं, काफ़ी बुजुर्ग होते हैं और इनके अंदर रिस्क लेने की क्षमता बिल्कुल भी नहीं पाई जाती है। अगर हम सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करें तो इनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन काफ़ी कम होता है, बस अपने मित्र और पड़ोसियों से संबंधित होते हैं और कोई ज़्यादा इनके पास सुविधाएं नहीं होती हैं जहां से उनके पास इंफॉर्मेशन आ सके किसी भी नई टेक्नोलॉजी के बारे में, किसी भी नवाचार के बारे में। इसके बाद अगर हम सोशल स्टेटस की बात करें तो वो सबसे लास्ट में लोअर पाया जाता है और अगर हम इकोनॉमिक स्टेटस के पास बात करें तो वो भी इनका काफ़ी लोअर होता है। और यदि हम इनके फार्म साइज़ की बात करें तो वो काफ़ी कम होता है, ना के बराबर मान लीजिए। और जो कहते हैं इनका फार्म इनकम है वो भी काफ़ी कम होती है। तो ये आपके लैगर्ड्स हैं। तो E.M. Rogers ने अडॉप्टर्स की जो कैटेगरीज है उनको 5 पार्टों में डिवाइड किया है। इनके बारे में I hope आप समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। अब हम बात कर लेते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अडॉप्टर्स कैटेगरीज के बारे में कि सोसाइटी के अंदर इनका कितना परसेंट डिस्ट्रीब्यूशन होता है सोसाइटी के अंदर। तो यदि हम Innovators की बात करें, अग्रग्राही की बात करें तो ये 2.5% पाए जाते हैं पूरी सोसाइटी के अंदर, यानी 2.5% लोग ऐसे होते हैं जो Innovators होते हैं, किसी भी नई तकनीकी को आते ही तुरंत सबसे पहले अडॉप्ट करने वाले लोग ये होते हैं। सेकंड की अगर हम बात करें अर्ली अडॉप्टर्स की, अर्थात शीघ्रग्राही व्यक्तियों की, तो ये 13.5 यानी 13.5% लोग होते हैं जो कि समाज के अंदर इनकी भागीदारी होती है, 13.5%। ठीक है, तो 13.5% जो हैं अर्ली अडॉप्टर्स पाए जाते हैं किसी भी सोसाइटी के अंदर। हम बात कर लेते हैं Early Majority के बारे में। Early Majority जो है वो लगभग 34% पाए जाते हैं सोसाइटी के अंदर। इनकी जो भागीदारी होती है, पार्टिसिपेशन होता है, वो कितना होता है? 34%, यानी 34% कहते हैं इनकी संख्या पाई जाती है किसी भी सोसाइटी के अंदर। अब हम बात कर लेते हैं Late Majority के बारे में, अर्थात विलंब बहुसंख्यक के बारे में। तो विलंब बहुसंख्यक भी 34% पाए जाते हैं किसी भी सोसाइटी के अंदर। और अगर हम बात करें Laggards की, अर्थात अंतर्ग्राही की, तो 16% लोग होते हैं, यानी 16% लोग होते हैं जो कि अंतर्ग्राही होते हैं, जो कि सबसे लास्ट में किसी भी इनोवेशन को अर्थात किसी भी नवाचार को, किसी नई तकनीकी को सबसे लास्ट में अपनाते हैं। तो ये इनका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैटेगरीज हो गया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको कुछ नया जानने को मिला होगा।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। यदि आपका कोई सुझाव या सजेशन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।